भारत के पेस सेडाल कार में से एक मारती स्विफ्ट डिजायर यूजर्स के लिए खुश खबरी है इस नए साल में 2020 में पूने बेस इलेक्टिकल स्टाटप कंपनी नौर्थवे मोटर स्पोर्ट ने मारती डिजायर के लिए इलेक्टिक किट को इंट्रुड्यूस किया है एक सिंगल चार्च पर थाइसो किलो मेटर तक का रेंज है इस किट का और क्या के स्पेसिफिकेशन से कितने कितने आप्शन से कितने आपको कॉस्ट परेंगे कितना टॉप स्पीड होगा चलिए जानते हैं मेरे इस वीडियो में दोस्तों मैं गुस्विर रंजयन आप सभी सबसे पहले एक मिजर हेड्लाइन पर डाल जेते हैं इलेक्रिक किट के कीमत पांस से छे लाग उर्पए पेट्रल घर से राहत टॉप स्पीड 80 से 140 किलो मेटर प्रती घंटे तक की एक बार फुल चार्ज करें पर 200 किलो मेटर तक की रेंज मिलेगी भारत में इलेक्रिक वेहिकल का डिमांड बढ़ रहा है और जिनके पास पेट्रोल डिजल की कारे हैं उन कारों का भी इलेक्रिकल किट मार्केट में आना शुरू हो चुका है जिससे कि वो इस electrical kit को अपने कार में fit कर सकते हैं और महेंग पेट्रोल डिजल सुन को निजात मिलेगा, रिलीव मिलेगा इसी कोशिश में पूने बेस EV स्टाटप कमपनी नौर्थवे मोटर स्पोर्ट मारूती डेजायर के लिए EV कंवर्शन किट लेकर आई है जिसके एट सिंगल चार्च पर थाइसो किलो मेटर तक की रेंज चलेगी और मज़े की बात यह है कि इस किट का जो टॉप स्पीद है बहुत इंट्रेस्टिंग है चली उसके कीमत का खासियत क्या है वो समझते हैं सबसे पहले आप को बता दे कि नॉर्थियर मोटर स्पोर्ट ने जो इलेक्टिक कंवर्शन की पेश की है उसे मारूती स्विफ, फॉक्स वगिन पोलो और शिवरले बीट जैसे हैजबैक में भी फिट किया जा सकता है और इनकी बैटरी रेव सिंगल चार्च पर 120 किलो मीट की हो सकती है फिल्हाल इसकी कीमत की बात करें तो मारूती डेजायर सिडैन की लिए दो अलग-अलग EV कंवर्शन किट के ऑप्शन्स है जो की drive easy और travel easy के रूप में है इनकी कीमत 5-6 लाग रूपय तक के बीच में है इसके उपर सब कुछ GST देना होगा यहां बताना जरूर आप इस किट को अपने कार के लिए फिट करने के लिए खरीज सकते हैं मारूती सुधी की desire electric kit के battery range और top speed की बात करें तो कंपनी का दावा है कि desire drive easy को single charge में आप 120 km तक चला सकते हैं और desire travel easy को एक बार full charge करने पर 200 km तक चला सकते हैं desire drive easy variant को full charge होने में 5-6 गंडे का समय लगता है वही desire travel easy variant को full charge होने में 8-10 गंडे का समय लगता है इन electrical kits के लिए top speed limit रखी गई है और आप इन से commercial use में 80 km पर hour और private use में 140 km पर hour तक की top speed से भी चला सकते हैं आपको बता दे कि Northern Motorsport ने Tata Ace के लिए भी electrical conversion kit पेश की है और company ने यहाँ भी दावा किया है कि इसके पास मारुती Antiga जैसी 7-sitter MPV के लिए भी EV conversion kit है जिसकी single charge पर battery range 500 km तक की है हालांकि यहाँ बताना जरूरी है कि Northern Motorsport ने कुछ महीने पहले ही desire के लिए EV conversion kit पेश किये थे और इसकी match 500 units ही बिक्री के लिए उपलब भी लीक्स लेटेस्ट अपडेट्स है उसकी notification अबसे पेल आपके पास पोचे फिर मिलते अगले एपिसोड पर एक नए वीडियो के साथ तब तक स्टे सेफ स्टे टियून दिस इस रूबीर साइन आफ